पूर्वित्यमंत्री यश्वन सिना ने जिस तरह आचानक मोधी सरकार पर हमला बोला और सरकार की आर्थिक नीतियों पर सवाल उठाए उससे हर कोई हैरान रह गया उनके हमले का जवाब खुद पीम मोधी ने अपने अंदाज में दिया लेकिन जैसे ही यश्वन सिना ने कॉंग्रिस नेता मनीश तीवारी के कारिक्रम से सरकार पर हमला बोला पूरी बीज़िपी उन पर तूट पड़ी है दरसल यश्वन सिना गुरुवार को दिली में कॉंग्रिस नेता मनीश तीवारी के बुक्लाउंच कारिक्रम में शामिल हुए इस मंच से यश्वन सिना ने एक बार फिर से केन सरकार के खिलाफ हमला बोला उन्होंने बिना किसी का नाम लिये ही पीम की द्रियोधन से और अमिश शा की तो नादुशासन से कर डाली लेकिन मनीश तीवारी के मंच पर यश्वन सिना की मौजूदगी बीजीपी को रास नहीं आई पार्टी परवक्ता अनिल बलूनी ने कहा कि ये आज साफ हो गया कि उन्हें अर्थशास्र का ग्यान कहां से मिला है बलूनी के मुताबिक कॉंग्रिस के एक नेता के कारेक्रम में उनकी मौजूद की ये दिखाता है कि उनके अर्थशास्र को कौन परभावित कर रहे हैं इसके बाद पार्टी के एक और परवक्ता जीवील नरसिमा रावन ने भी येश्वन सिना को आड़े हातो लिया उन्होंने कहा कि सिना खुद को एक सर्व ग्याता अर्थशास्री होने का दावा करते हैं लेकिन वो एक वित्ते मंत्री के तौर पर अपने उस विनाशकारी प्रदर्शन को सुविधा पूर्वक ढख रहे हैं ये देखने वाली बात होगी कि एक बेरोजगार राहुल गांदी येश्वन सिना को क्या दे सकता है जाहिर है येश्वन सिना नी जिस तरह से कॉंग्रिस नेता के मंज से अपनी ही पार्टी और सरकार के खिलाफ हम राबोला है उससे ये सवाल उठना लाजमी है कि क्या कॉंग्रिस से येश्वन सिना की नजदी क्या बढ़ने लगी है इंडिया नीज वारेल की रिपोर्ट